Hello guys, welcome to history of future education YouTube channel. आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ हिमाचल प्रदेश के कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में निकली हुई नई वैकेंसीज़ के बारे में। तो इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिए ताकि आपको इन वैकेंसीज़ की सारी जानकारी मिल सके। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि इस तरह की जो जॉब्स की नोटिफिकेशन आती हैं तो उसकी जो मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो उसके लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बात करें अब इन वैकेंसीज़ की, ये वैकेंसीज़ निकली हैं चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में। इसमें जो पहली वैकेंसी है वो है यंग प्रोफेशनल की एक वैकेंसी, पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ इसमें दिए जाएंगे। जो प्रोजेक्ट का नेम रहेगा वो रहेगा D U S testing of buckwheat at C S K H P K B M A R E C Sangla. और इसमें आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी जो आपको पे करनी होगी चार सौ पचास रुपये और रिजर्व्ड कैटेगरीज़ के लिए रहेंगी एक सौ दस रुपये। लास्ट डेट होगी एप्लीकेशन फॉर्म भरने की तीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस और इसके लिए आपको फ़ीस बैंक ड्राफ्ट की फॉर्म में पे करनी होगी in favour of comptroller C S K H P K V Palampur. और एप्लीकेशन फॉर्म को भेजने का एड्रेस रहेगा head department of organic agriculture and natural farming C S K H P K V Palampur. Next जो वैकेंसी है उसकी अगर बात करें उससे पहले बता दूं जो ये अभी मैंने पोस्ट बताई इसके लिए वर्क स्पेसिफिक इंटरेक्शन जो होगी ये होगी दो दिसंबर 2021 को, जो मैंने एड्रेस आपको बताया है उसी एड्रेस पे। नेक्स्ट जो वैकेंसी है यहाँ पे वो है प्रोजेक्ट असिस्टेंट की एक वैकेंसी, पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना जो है इसमें आपको पे करना, इसमें आपको जो है दिया जाएगा, पर मंथ सैलरी रहेगी आपकी। क्वालिफिकेशन इसके लिए आपकी B V S C and animal husbandry या फिर बी फार्मा या फिर बी एस सी इन बायोकेमिस्ट्री या फिर बायोटेक्नोलॉजी या फिर मॉलिक्यूलर बायोलॉजी या फिर माइक्रो बायोलॉजी जो है इसमें की होनी चाहिए। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन में अगर आपने मास्टर्स की है इनमें तो आपको जो है प्रेफरेंस पहले दी जाएगी। प्रोजेक्ट का नाम रहेगा outreach programme on ethno veterinary medicine. Processing fees रहेगी एप्लीकेशन की डेढ़ सौ रुपये, तीस रुपये रिजर्व कैटेगरीज़ के लिए। लास्ट डेट रहेगी उनतीस नवंबर 2021। एड्रेस रहेगा head department of veterinary pharmacology and toxicology D G C N C O V A S C S K H P K V Palampur. और इसमें जो है वर्क स्पेसिफिक इंटरेक्शन कंडक्ट की जाएंगी एक दिसंबर 2021 को। जो इससे पहले वैकेंसी बताई थी उसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो उसके लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए post graduation in agricultural sciences including all agriculture and allied sciences, या फिर आपके पास ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए रेलेवेंट एग्रीकल्चरल साइंसेज या फिर लाइफ साइंसेज या फिर इंजीनियरिंग या फिर टेक्नोलॉजी या फिर business administration etcetera as per I C A R गाइडलाइंस। अब बात करते हैं इसके बाद नेक्स्ट जो वैकेंसी है इसी इंस्टीट्यूट में, तो नेक्स्ट जो वैकेंसी है इसमें उसकी अगर बात करें, ये वैकेंसीज़ हैं टीचर्स के लिए और टीचर्स की जो जो वैकेंसी है ये आपकी रहेगी in discipline of agro meteorology on contract जो आवर बेसिस के ऊपर जो है इसमें आपको पेमेंट की जाएगी। ये वैकेंसी जो है प्योरली टेम्परेरी बेसिस के ऊपर होगी। फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर जो होगा एकेडमिक ईयर 2021-22 उसके लिए इसमें आपको हायर किया जाएगा। इसमें आपको अपना एप्लीकेशन जो है बायोडाटा के साथ और सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज़ के साथ सबमिट करना होगा 10 दिसंबर 2021 तक। एड्रेस रहेगा dean college of agriculture C S K H P K V Palampur, district Kangra one seven six zero six two. इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, नेट आपका क्लियर होना चाहिए, ये आपकी रहेगी। साथ ही साथ देख सकते हैं आप स्क्रीन पे क्या इसमें अदर जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस नोट दे के रखा हुआ है वो क्या होना चाहिए। रिम्यूनरेशन में बताया गया है जो मास्टर्स डिग्री होल्डर होंगे उनको पाँच सौ रुपया पर कॉन्टैक्ट आवर जो है पे किया जाएगा मैक्सिमम पच्चीस हज़ार तक, और पीएचडी वालों को सात सौ रुपया पर कॉन्टैक्ट आवर मैक्सिमम पच्चीस हज़ार रुपये तक इसमें आपको पे किया जाएगा। अदर इंस्ट्रक्शंस की यहाँ पे बात करें तो अदर इंस्ट्रक्शन इसके अलावा कुछ वैसी बताई नहीं गई हैं। तो यही था गाइस इन वैकेंसीज़ के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं, शेयर करें इसे अपने दोस्तों के साथ डिफरेंट ग्रुप्स में। और इस तरह की जानकारी आगे भी पाना चाहते हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। So thank you guys for watching this video. मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।